नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका कसान आजे टेक्निकल पर अब हम करने वाले हैं रियल्मी की C21Y का आउट्डोर डॉप टेस्ट सबसे पहले हम इसको पॉकेट हाइट से और इयर हाइट से गराएंगे तो सबसे पहले पॉकेट हाइट से बॉटम साइड से अभी देख ले बॉटम साइड यहां से लगा है यह पॉकेट हाइट अप साइड अभी तक तो ठीक है अब बैक साइड से पॉकेट हाइट से बैक साइड से क्यामरे का गलास तो ठीक है और स्क्रीन भी इसकी ठीक है अभी तक रियल्मी c21y इसमें 200 ग्राम वजन आता है और 6.5 इंच की इसमें आपको sd-plus डिस्प्लेय मिलती है तो देखते हैं यह इस स्क्रीन टेस्ट में सर्वाइब करें यह नहीं करेंगा फॉकेट हाइट स्क्रीन साइड को कि यहां तो भी बच गया है फॉकेट हाइट के सारे टेस्ट यह सर्वाइब कर गया है पॉकिट हाइट के, जितने भी टाश्ट अवी तक हम ने इसके किया है, वो ये सरवाइव कर गया है, भून पढ रही हैं, तो थोड़ा टावल रख लिया है, अब इयर हाइट से, एयर हाइट, बॉटम साइट, एयर हाइट, बॉटम साइट, अभी दोस्तों इसक्रीन इसकी बिल्कुल ठीक है वारी स्टेज होती जा रही है कैमरा भी बाहर है इयर हाइट अपसाइड देवा फिर से गराते हैं इयर हाइट अपसाइड इसक्रीन इसकी ठीक है अभी तक इयर हाइट अपसाइड स्वरी इयर हाइट वैक साइड दोस्तों इयर हाइट से अभी तक इसकी स्क्रीन काम कर रही है कैमरे का गलास भी ठीक है और बारिस तेज होती जा रही है मैं कोई protection लेके नहीं आया camera के लिए भी जिससे camera वरी थोड़ी बारिस आ रही है इसलिए test को तोड़ा जल्दी जल्दी कर रहे हैं हम लोग मैं एक बाद फिर आपके लिए बतायता हूं कि realme c21y में आपको 6.5 inch की HD plus display मिलती है जिसकी protection के लिए कौन से glass की protection company ने दिये यह आजकल realme ने बताना बंद कर दिया है budget segment mobile के लिए बाकी इसमें जो display है वो काफी अच्छे display है हमारे इंडो टेस्टें भी survive कर गई थी और अब इसका last test जो है warm कर लेते हैं 200 gram इसका वजन है यह राइट इसक्रीन साइड दोस्तों आप कमेंट करके बताएं आपको क्या लगता है कि इसकी screen इस वाले drop test में टूटी होगी या बची होगी ओव वाव कमाल गर दिया अब यह देखिए अभी तक इसकी screen नहीं टूटी है यह हमारे outdoor टेस्ट ने भी survive कर गया है तो दोस्तों Realme C21Y की जो screen है वो हमारे outdoor टेस्ट में survive कर गई है तो काफी अच्छी performance इसकी रही है अब मैं इसका next कोई और अलग से टेस्ट ट्राई करूँगा तो काफी अच्छा mobile है आपने देखा होगा कि इसी segment में आपको मिलता है Tiger 6 प्रोसेसर के साथ में Micromax in 2 भी उसक इसकी भी जो screen है वो हमारे indoor और outdoor drop test में survive कर गई है तो आप एक बाल लेने से पहले दोनों का comparison भी देख लें और Micromax in 2 भी आप देख लें उसका लिंक भी आपको आई बटन में मिल जाएगा तो चले दोस्तों यह था Realme C21Y का outdoor drop test यह drop test आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना जरूर साथ ही आगे आने वाले वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्र करके लो तोस्तों करता सही है मैं reveal आपको करना बटन मिल झापको को दो करके लिए आपको करके बातार आही है 3 richness आपको कैसा लिए है ुपे आपको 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 का मिल भील आपको प्रूर आपको कि मन सहीं है को selते है?